हम लोगों ने थर्ड यूनिट वैद्युत रसायन शुरू कर दी थी और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है विद्युत रासायनिक सेल। देखिए बच्चों, सेल क्या होते हैं। सेल ऐसे साधन या ऐसी युक्ति होती है जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है। आप लोगों ने सबने सेल देखे होंगे, जैसे हमारी घड़ी है, घड़ी में भी हम लोग सेल डालते हैं। टीवी का जो रिमोट होता है वो भी सेल से ही काम करता है। इसके अलावा हमारी जो घड़ियाँ होती है, घड़ियों में भी सेल डाले जाते हैं। तो कहने का मतलब है कि जो ये सेल है ये क्या करते हैं, इनमें कुछ ना कुछ रासायनिक अभिक्रियाएं होती है जिनसे रासायनिक ऊर्जा उत्पन्न होती है और ये सेल इन रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या कर देते हैं, बदल देते हैं। अब ये जो विद्युत रासायनिक सेल होते हैं इन्हें गैल्वेनिक सेल, वोल्टीय सेल या डेनियल सेल भी कहा जाता है। तो देखिए बच्चों, आज हम लोग इनके बारे में विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं। देखिए, वैद्युत रासायनिक सेल वह साधन या युक्ति जिससे रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, वैद्युत रासायनिक सेल कहलाते हैं। ये मैंने अभी अभी आपको बताया, भाई सेल ऐसी युक्ति होती है या ऐसी डिवाइस होती है जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या कर देती है, बदल देती है। क्लियर है। इसे वोल्टीय या गैल्वेनिक सेल भी कहते हैं। और जो डेनियल सेल होता है वो गैल्वेनिक सेल का ही क्या होता है, उदाहरण होता है। आगे देखिए, यह सेल रेडॉक्स अभिक्रिया में उत्सर्जित रासायनिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। देखिए बच्चों, क्या होता है, जो रेडॉक्स अभिक्रिया के दौरान जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो रासायनिक ऊर्जा निकलती है, उस रासायनिक ऊर्जा को ये क्या करते हैं, वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। यह आप लोगों को किसी एक जिंक और कॉपर इलेक्ट्रोडों से मिलकर बने हुए डेनियल सेल की आप लोगों को एक अभिक्रिया दी हुई है। ठीक है भाई, जो जिंक कॉपर इन दोनों इलेक्ट्रोडों से मिलकर जो गैल्वेनिक सेल बना हुआ है, या हम बोल सकते हैं डेनियल सेल या वोल्टीय सेल बना हुआ है, उसके ये अभिक्रिया दी हुई है। आप ध्यान से देखिए, अगर ध्यान से देखेंगे तो जिंक का जिंक का तो इसमें जिंक प्लस टू में क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। और जो कॉपर प्लस टू है ये कॉपर के रूप में इसका क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। देखिए बच्चों, ऑक्सीकरण और अपचयन के बारे में आप लोग बहुत अच्छे से अपनी पिछली कक्षाओं में पढ़ के आए हुए हैं कि ऑक्सीकरण क्या होता है, भाई इलेक्ट्रॉन का बाहर निकलना, इलेक्ट्रॉन का त्यागना ऑक्सीकरण कहलाता है, और अपचयन का मतलब है इलेक्ट्रॉनों का ग्रहण करना। तो यहाँ पे जिंक Zn प्लस टू में इसका हो रहा है ऑक्सीकरण इसका हो रहा है ऑक्सीकरण और कॉपर प्लस टू का कॉपर में हो रहा है अपचयन, यानी यहाँ पे ये एक रेडॉक्स अभिक्रिया हो रही है। क्लियर है? अब इस रेडॉक्स अभिक्रिया के दौरान जो भी रासायनिक ऊर्जा निकलेगी उसको किसमें बदल देगा सेल? वैद्युत ऊर्जा में बदल देगा। आगे देखिए, जब कॉपर प्लस टू तथा जिंक प्लस टू आयनों की सांद्रता एक इकाई होती है तो इसका जो विभव होता है वो एक दशमलव एक वोल्ट होता है। देखिए बच्चों, जिंक और कॉपर से मिलकर बना हुआ जो गैल्वेनिक सेल है, अगर उसमें कॉपर की, कॉपर आयन की तथा जिंक आयनों की सांद्रता अगर इकाई होती है तो इसका जो विभव माना गया है वो कितना होता है? एक दशमलव एक होता है। यानी जो सेल विभव होता है वो एक दशमलव एक वोल्ट होता है। आगे देखिए, यदि गैल्वेनी सेल में बाह्य विभव लगाया जाता है तथा इसे धीरे-धीरे बढ़ाया जाता है तो अभिक्रिया तब तक चलती है जब तक कि बाह्य विभव क्या नहीं हो जाए, एक दशमलव एक वोल्ट नहीं हो जाए। तो देखिए बच्चों, जब इन सेलों में मान लीजिए बाहर से कोई भी विभव लगाया जा रहा है, बाह्य विभव लगाया जा रहा है और धीरे-धीरे हम बाह्य विभव को बढ़ा रहे हैं, तो इसमें अभिक्रिया तब तक चलेगी जब तक कि बाह्य विभव का मान एक दशमलव एक वोल्ट नहीं हो जाए। जैसे ही ये एक दशमलव एक वोल्ट हो जाएगा, अभिक्रिया क्या हो जाएगी? बंद हो जाएगी। देखिए आगे, जब बाह्य विभव एक दशमलव एक वोल्ट हो जाता है तो अभिक्रिया पूर्णतः रुक जाती है, अभिक्रिया बंद हो जाती है, रुक जाती है एवं सेल में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है। अरे भाई, जब कोई अभिक्रिया ही नहीं हो रही तो कोई रासायनिक ऊर्जा ही नहीं निकलेगी, और जब रासायनिक ऊर्जा नहीं निकलेगी तो वहां पे विद्युत धारा का प्रवाह भी नहीं होगा। क्लियर है? आगे देखिए, इस बाह्य विभव में अतिरिक्त वृद्धि करने पर अभिक्रिया पुनः परंतु विपरीत दिशा में प्रारंभ हो जाती है। तो देखिए बच्चों, जो हमने बाह्य विभव लगाया है, अगर इस बाह्य विभव के मान को एक दशमलव एक वोल्ट से अगर हम लोग अधिक कर दें तो क्या होगा, अभिक्रिया तो शुरू हो जाएगी, लेकिन अब अभिक्रिया चलेगी हमारी विपरीत दिशा में। देखिए किस तरीके से, इस तरीके से अभिक्रिया चलेगी। यानी कहने का मतलब है अब क्या होगा, अब गैल्वेनिक सेल में देखिए बच्चों, जो कॉपर है, जो कॉपर है वो कन्वर्ट हो जाएगा कॉपर प्लस टू में, यानी यहाँ पे कॉपर का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण। अरे ऑक्सीकरण हो रहा है ना भाई, कॉपर में से, इस कॉपर में से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहे हैं और ये कॉपर प्लस टू में बदल रहा है, यानी कहने का मतलब है हमारे कॉपर का यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। क्लियर है? और जो जिंक है इसका, और जो ये जिंक प्लस टू है, देखिए बच्चों, जो जिंक प्लस टू आयन है, जिंक प्लस टू आयन है, इसका जिंक में क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है।
क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। तो आपने देखा कि जो पहले वाली अभिक्रिया थी उससे जस्ट अपोजिट अभिक्रिया यहाँ पे चल रही है। तो कहने का मतलब है जब बाह्य विभव के मान को हमने एक दशमलव एक से अधिक बढ़ा दिया है तो अभिक्रिया स्टार्ट तो हो गई परंतु विपरीत दिशा में प्रारंभ हो रही है। क्लियर है? आगे देखिए, और अब जो ये सेल है वो किस तरीके से कार्य करेगा, विद्युत अपघटनीय सेल की तरह क्या करेगा, कार्य करेगा। यानी अब ये सेल हमारा एक विद्युत अपघटनीय सेल बन चुका है। ठीक है, यहाँ तक की चीज आप लोगों को समझ में आई होगी। आगे देखिए, आगे देखिए बच्चों, इस चित्र से हम लोग इन तीनों परिस्थितियों को समझ सकते हैं। भाई जो अभी हम लोगों ने बात की कि सेल विभव जब एक दशमलव एक वोल्ट से कम है तब क्या परिस्थिति उत्पन्न हो रही है, जब सेल विभव एक दशमलव एक के बराबर हो गया तब क्या परिस्थिति उत्पन्न हो रही है, और जब सेल विभव को हमने बढ़ा दिया उस समय क्या परिस्थिति उत्पन्न हो रही है, उसे हम इस चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। देखिए बच्चों, ये आप लोगों को जिंक और कॉपर से बना हुआ एक गैल्वेनिक सेल दिखाया गया है। देखिए बच्चों, इससे आगे के टॉपिक्स में हम लोग इस गैल्वेनिक सेल की संरचना के बारे में और बनावट के बारे में भी अध्ययन करेंगे। यहाँ पे बस आप लोगों को अभी ये समझना है कि किस तरीके से बाह्य विभव को कम और ज़्यादा करने पर किस तरीके से इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह में और विद्युत धारा के प्रवाह में परिवर्तन आता है। तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले इस फर्स्ट चित्र को अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे तो देखिए बच्चों, यहाँ पे क्या है, जो जिंक रोड है वो Z N S O four में है, कॉपर की जो रोड है वो कॉपर सल्फेट में डूबी हुई है। भाई जिंक की रोड जिंक सल्फेट में, कॉपर की रोड कॉपर सल्फेट में डूबी हुई है। ये हमारा पूरा सर्किट है, ये पूरा परिपथ है, बंद परिपथ है ये पूरा। अब देखिए क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आप यहाँ ध्यान दीजिएगा। देखिए बच्चों, आप यहाँ ध्यान दीजिएगा बच्चों, देखिए जब ये जो बाह्य विभव है, जब बाह्य विभव का मान एक दशमलव एक वोल्ट से कम है, जब बाह्य विभव का मान, जो बाह्य विभव लगा रहे हैं इसका मान एक दशमलव एक वोल्ट से कम है, तो उस परिस्थिति में आप देखिए इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कहाँ हो रहा है। ये तीर के निशान से आपको इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह दर्शाया हुआ है। भाई इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह हो रहा है जिंक की छड़ से कॉपर की छड़ की तरफ। क्लियर है, जिंक का प्र-, इसका इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह हो रहा है और विद्युत धारा का जो प्रवाह हो रहा है वो हो रहा है कॉपर इलेक्ट्रोड से जिंक इलेक्ट्रोड की ओर। ये तो हम जब बात कर रहे हैं जबकि जो बाह्य विभव है वो एक दशमलव एक वोल्ट से क्या है, कम है। ये चीज आपको समझ में आई। अब आप इस दूसरे डायग्राम को ध्यान से देखिए, इसमें ये कहा गया है कि जब बाह्य विभव का मान एक दशमलव एक वोल्ट के बराबर हो जाता है तो उस परिस्थिति में देखिए ना तो कोई इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह हो रहा है ना ही कोई विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है। क्लियर है। अब देखिए अब इस वाले चित्र को आप ध्यान से देखिए, इसमें हमने क्या किया, जो बाह्य विभव है, बाह्य विभव के मान को एक दशमलव एक से ज्यादा कर दिया। ठीक है, क्या होगा, अभी हम लोग पढ़ के आए भाई, अभिक्रिया तो शुरू होगी लेकिन अभिक्रिया विपरीत दिशा में चलेगी। यानी कहने का मतलब क्या है कि अब जो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह होगा वो कॉपर इलेक्ट्रोड से जिंक इलेक्ट्रोड की ओर होगा, जस्ट इससे उल्टा। देखिए बच्चों, जस्ट इससे उल्टा यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह हो रहा है। अरे भाई यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कहाँ था, जिंक से कॉपर की तरफ था ना भाई, जिंक इलेक्ट्रोड से कॉपर इलेक्ट्रोड की तरफ था, और यहाँ जस्ट उल्टा प्रवाह हो गया, कॉपर इलेक्ट्रोड से जिंक इलेक्ट्रोड की तरफ हमारे इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह हो रहा है। तो भाई विद्युत धारा का प्रवाह कहाँ होगा, तो विद्युत धारा का प्रवाह होगा जिंक से कॉपर की तरफ। तो ये तीनों परिस्थितियां आप लोगों को समझ में आई होगी। तो देखिए आगे, अतः तीन विभिन्न स्थितियां हो सकती है। अब हम इन स्थितियों को एक बार समझ लेते हैं। देखिए, जब बाह्य विभव, जो हम बाह्य विभव लगा रहे हैं उसका मान एक दशमलव एक वोल्ट से कम है, तो देखिए तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह जिंक से कॉपर की ओर होगा। क्लियर है? अरे भाई डायग्राम में हम लोगों ने अच्छे से समझा है ये चीज। विद-, और विद्युत धारा का प्रवाह कॉपर से जिंक की ओर होगा। ठीक है, एनोड पर जिंक घुलता है। देखिए बच्चों इसमें क्या होगा, एनोड पे जिंक घुलता जाएगा क्योंकि जिंक का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है ना। अरे जिंक की जो छड़ है उसका ऑक्सीकरण हो रहा है, यानी कहने का मतलब है कि जो जिंक की छड़ है वो पतली होती जाएगी, यानी जिंक घुलती है और कैथोड पे कॉपर क्या होता है, निक्षेपित होता है। क्लियर है? आगे देखिए दूसरी परिस्थिति क्या है, जब बाह्य विभव एक दशमलव एक वोल्ट के बराबर है तो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह नहीं होता है, विद्युत धारा का प्रवाह भी नहीं होता है और कोई रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है। अब आगे देखिए तीसरी परिस्थिति क्या है, जब बाह्य विभव का मान एक दशमलव एक वोल्ट से ज्यादा है, भाई जब बाह्य विभव ज्यादा है तो देखिए इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कॉपर से जिंक की ओर होगा। अरे भाई अभी हमने डायग्राम में समझा था ना भाई अभिक्रिया जस्ट अपोजिट हो जाएगी। तो देखो इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह कॉपर से जिंक की ओर होगा, विद्युत धारा का प्रवाह जिंक से कॉपर की ओर होगा और अब उल्टा हो जाएगा, यानी एनोड पर अब कॉपर घुलता है और कैथोड पर जिंक निक्षेपित होता है। यानी अब क्या होगा, जो कॉपर की छड़ है वो तो पतली होती जाएगी क्योंकि कॉपर घुलता जा रहा है, और जो जिंक है उसकी छड़ मोटी होती जाएगी क्योंकि वहां पे जिंक क्या हो रहा है, निक्षेपित हो रहा है।
अतः अब यह विद्युत अपघटनीय सेल की तरह क्या कर रहा है, कार्य कर रहा है। तो देखिए बच्चों, ये जो तीनों परिस्थितियां अभी हम लोगों ने समझी कि बाह्य विभव को एक दशमलव एक के बराबर करने पे क्या होगा, किस तरीके से इलेक्ट्रॉनों का और विद्युत धारा का प्रवाह होगा। जब उस बाह्य विभव को एक दशमलव एक के बराबर कर देते हैं, यानी एक दशमलव एक वोल्ट के बराबर कर देते हैं, तब क्या होगा, और जब इस बाह्य विभव को एक दशमलव एक वोल्ट से बढ़ा देते हैं तो हमारे विद्युत धारा का और इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह क्या होगा, किस तरीके से होगा, यह आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम लोग जो हमारे गैल्वेनिक सेल है उसकी बनावट का और संरचना का अध्ययन करेंगे। तो देखिए बच्चों, आगे क्या है टॉपिक, गैल्वेनिक सेल की बनावट। देखिए हमारी जो गैल्वेनिक सेल है उसकी बनावट और संरचना का हम लोग अध्ययन करेंगे। देखिए बच्चों, ध्यान से समझिएगा इस टॉपिक को। देखिए क्या होता है, जो गैल्वेनिक सेल का जो निर्माण होता है वो दो इलेक्ट्रोडों से मिलकर होता है। यहाँ पे क्या होता है, एक इलेक्ट्रोड होता है जिंक इलेक्ट्रोड और दूसरा इलेक्ट्रोड होता है कॉपर इलेक्ट्रोड। जिंक इलेक्ट्रोड का निर्माण कैसे होता है, देखिए बच्चों, जिंक इलेक्ट्रोड के निर्माण में क्या होता है, जिंक धातु की जो छड़ होती है वो जिंक सल्फेट के विलयन में डूबी रहती है। क्लियर है। और कॉपर इलेक्ट्रोड का निर्माण कैसे होता है, भाई यहाँ पे जो कॉपर की जो छड़ होती है वो कॉपर सल्फेट के विलयन में क्या होती है, डूबी रहती है। इन दोनों इलेक्ट्रोडों को किसी भी धात्विक तार के द्वारा एक वोल्ट मीटर और स्विच के माध्यम से जोड़ दिया जाता है और दोनों के जो वैद्युत अपघट्य हैं उनको भी आपस में जोड़ना जरूरी है। तो उनको क्या किया जाता है, किसी भी लवण सेतु जिसे कहा जाता है सॉल्ट ब्रिज, उसके माध्यम से जोड़ दिया जाता है और इस तरीके से हमारे गैल्वेनिक सेल का क्या होता है, निर्माण होता है। तो देखिए बच्चों, इस सेल में जिंक सल्फेट के विलयन में जिंक की छड़ तथा कॉपर सल्फेट के विलयन में कॉपर की छड़ डूबी रहती है। मैंने अभी आपको बताया है। ये सेल के दो भाग होते हैं जो कि अर्ध सेल कहलाते हैं। इन दोनों भागों को अर्ध सेल भी कहा जाता है। आगे देखिए, दोनों अर्ध सेल बाहर की तरफ एक वोल्ट मीटर तथा स्विच के माध्यम से धात्विक तार के द्वारा जुड़े रहते हैं। भाई मैंने आपको बता ही दिया, भाई धात्विक तार के द्वारा जुड़े हुए रहते हैं। आगे देखिए, देखिए बच्चों, ये जो डायग्राम है, ये इस डायग्राम से आपको अच्छे से हमारी गैल्वेनिक सेल की बनावट समझ में आ जाएगी। ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहाँ पे देखिए ये जिंक धातु की छड़ है और ये जिंक धातु की जो छड़ है ये जिंक सल्फेट के विलयन में डूबी हुई है। ये कॉपर धातु, ये कॉपर सल्फेट का विलयन है, ठीक है, और इसमें ये कॉपर धातु की छड़ डूबी हुई है। कहने का मतलब है जिंक की छड़ जिंक सल्फेट में और कॉपर की छड़ कॉपर सल्फेट के विलयन में डूबी हुई है। क्लियर है।
इसे हम लोग एक तार के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, जोड़ देते हैं वोल्ट मीटर के द्वारा, और एक स्विच के माध्यम से हम इसको क्या कर देते हैं, तार के माध्यम से इसे हम जोड़ देते हैं। अब आप लोग देखिए यहाँ पे इन दोनों विद्युत अपघट्यों को जोड़ने के लिए हम किसको काम में लेते हैं, लवण सेतु को काम में लेते हैं। किसे काम में लेते हैं, लवण सेतु को हम लोग काम में लेते हैं। देखिए बच्चों, जो लवण सेतु है वो क्या करता है, वो परिपथ को पूर्ण करने का कार्य करता है और दोनों जो इलेक्ट्रोड है उनकी विद्युत उदासीनता को बनाए रखता है। क्लियर है, यहाँ तक कि आपको चीज समझ में आ गई होगी। अब देखिए बच्चों ध्यान से, ये जो हमारे गैल्वेनिक सेल को आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे गैल्वेनिक सेल में क्या होता है, जो जिंक धातु की छड़ है, जो जिंक धातु की छड़ है ये तो कार्य करती है एनोड की तरह। जो जिंक धातु की छड़ है, या कहने का मतलब है जो ये इलेक्ट्रोड है ये तो कार्य कर रहा है यहाँ पे किसकी तरह, एनोड की तरह, और जो ये कॉपर धातु की छड़ है ये यहाँ पे कार्य कैसे करती है, कैथोड की तरह कार्य करती है। अब यहाँ पे जिंक धातु की छड़ पे होता है ऑक्सीकरण। क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। कहने का मतलब है कि जिंक धातु की छड़ में से क्या होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाते हैं। क्या हो जाता है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकल जाता है। देखिए बच्चों ये अभिक्रिया होती है। जो जिंक धातु की छड़ है इसमें से दो इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, या माइनस दो कर दूं, यानी दो इलेक्ट्रॉन इसमें से क्या हो गए, बाहर हो गए, और ये जिंक प्लस टू में बदल जाता है। क्लियर है। अब क्या होगा, जो ये निकले हुए इलेक्ट्रॉन है, जो ये इलेक्ट्रॉन निकल गए हैं, ये इलेक्ट्रॉन इस तार से होते हुए, धात्विक तार से होते हुए कैथोड की तरफ जाते हैं, जाएँगे कैथोड की तरफ। अब कैथोड पे भाई ये तो धातु है, कॉपर धातु है, तो ये तो इलेक्ट्रॉनों को लेगी नहीं, तो भाई ये इलेक्ट्रॉन कहाँ आएँगे, इस विलयन में आएँगे। और विलयन में जो कॉपर प्लस टू आयन है, अब भाई कॉपर सल्फेट आपको पता ही है, कॉपर प्लस टू आयन के रूप में है, तो क्या होगा, जैसे इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आएँगे तो जो कॉपर प्लस टू है वो इन दोनों इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर लेता है, दोनों इलेक्ट्रॉनों को ले लेता है और वो कॉपर के रूप में बदल जाता है। यानी सीधा सीधा कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब ये हुआ बेटा कि जिंक का तो यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। जिंक का क्या होता है यहाँ पे, ऑक्सीकरण। और जो कॉपर है, कॉपर प्लस टू, वो कॉपर के रूप में उसका यहाँ पे क्या हो जाता है, अपचयन हो जाता है। अब ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहाँ पे जब इस जिंक की छड़ का ऑक्सीकरण हो रहा है, जिंक जब जेड एन प्लस टू में बदल रहा है, तो वो जेड एन प्लस टू किसमें आ जाएँगे, विलयन में आ जाएँगे। वो जेड एन प्लस टू यहाँ पे आ जाएँगे और यहाँ पे इस छड़ पे क्या इकट्ठे हो जाएँगे, इलेक्ट्रॉन। क्या इकट्ठे हो जाएँगे यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन। भाई जो इलेक्ट्रॉन बाहर निकले हैं वो यहाँ पे इकट्ठे हो जाएँगे। यानी कहने का मतलब है कि अब धीरे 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 हमारी जिंक की छड़ क्या हो जाएगी, पतली होती जाएगी। क्यों होती जाएगी, क्योंकि जो जिंक धातु है वो जेड एन प्लस टू में बदल के विलयन में आ रहा है। क्लियर है। एक चीज और समझिए, चूंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन उपस्थित है, तो ये जो इलेक्ट्रोड है ये किस तरीके से व्यवहार करता है, ये ऋणात्मक इलेक्ट्रोड की तरह व्यवहार करता है। किस तरीके से? ऋणात्मक इलेक्ट्रोड की तरह व्यवहार करता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि इसका जो विभव होता है वो कैसा होता है, ऋणात्मक होता है। अब इस पे ध्यान दीजिए आप बच्चों, देखिए यहाँ पे आप लोगों को पता है क्या होगा, जैसे ही ये कॉपर प्लस टू, जो कॉपर प्लस टू दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करके कॉपर में बदलेंगे तो वो कॉपर यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा। वो कॉपर कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे ये कॉपर इकट्ठा हो गया, यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा। और धीरे धीरे क्या होगा, कॉपर की जो छड़ है वो कैसी होने लगेगी, मोटी होने लगेगी। क्लियर है भाई, कॉपर की छड़ धीरे धीरे क्या होने लग जाएगी, मोटी होने लग जाएगी। और ये जो इलेक्ट्रोड है ये व्यवहार करता है धनात्मक इलेक्ट्रोड की तरह। किसकी तरह? धनात्मक इलेक्ट्रोड की तरह क्या करता है, व्यवहार करता है। और देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों का जो प्रवाह हो रहा है वो इधर एनोड से कैथोड की तरफ हो रहा है, यानी जो ऋणात्मक इलेक्ट्रोड है उससे धनात्मक इलेक्ट्रोड की तरफ हो रहा है, जबकि विद्युत धारा का जो प्रवाह होता है वो इलेक्ट्रॉनों की प्रवाह के जस्ट उल्टा होता है, यानी विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है यहाँ पे कैथोड से एनोड की तरफ। क्लियर है? तो देखिए बच्चों, मैंने आपको गैल्वेनिक सेल की बनावट भी समझा दी और इसकी क्रियाविधि भी मैंने समझा दी आपको। अब आगे हम थोड़ा पढ़ लेते हैं। देखिए इसमें इलेक्ट्रॉनों का प्रवाह जिंक इलेक्ट्रोड से कॉपर इलेक्ट्रोड की तरफ होता है। क्लियर है, मैंने समझा दिया है। तथा विद्युत का प्रवाह विपरीत दिशा में होता है। यहाँ जिंक इलेक्ट्रोड एनोड की तरह तथा कॉपर इलेक्ट्रोड कैथोड की तरह कार्य करता है। अर्थात इलेक्ट्रॉन का प्रवाह जिंक इलेक्ट्रोड से बाह्य परिपथ के सहारे कॉपर इलेक्ट्रोड पर होता है। समझ में आई यहाँ तक की बात? आगे देखिए, अतः जिंक इलेक्ट्रोड का जिंक परमाणु इलेक्ट्रॉन त्याग कर Zn plus two आयनों के रूप में विलयन में जाने लगता है और कॉपर इलेक्ट्रोड पर विलयन कॉपर प्लस टू आयन कॉपर के रूप में जमा होने लगते हैं। ये चीज मैंने आपको अभी भी समझा दी थी। ये देखिए, ये दोनों इसकी अभिक्रियाएं हैं। भाई जिंक है, जिंक कन्वर्ट हो जाएगा Zn plus two में, दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गए, यानी जिंक की छड़ का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। ये देखिए कॉपर प्लस टू है, जो कॉपर सल्फेट का जो कॉपर प्लस टू है वो इन दो इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण करके कॉपर के रूप में क्या हो जाएगा, निक्षेपित हो जाएगा। लीजिए भाई, इसका क्या हो रहा है, अपचयन हो रहा है। और बच्चों देखिए, इन दोनों अभिक्रियाओं को अर्ध सेल अभिक्रिया कहते हैं। भाई दोनों इलेक्ट्रोडों पर या दोनों अर्ध सेलों पर होने वाली अलग-अलग अभिक्रियाओं को अर्ध सेल अभिक्रिया कहते हैं। क्लियर है? अब देखिए समग्र अभिक्रिया क्या होगी।
अतः समग्र अभिक्रिया इन दोनों अभिक्रियाओं का क्या होती है? योग होती है। यानी हमारे सेल में जो होने वाली कंप्लीट अभिक्रिया है, जो पूरी समग्र अभिक्रिया है, वो क्या होगी? Zinc plus copper plus two, यहाँ पे क्या हो जाएगा? जिंक बदल जाएगा जिंक प्लस टू में, और कॉपर प्लस टू बदल जाएगा किसमें? कॉपर में। आई बात समझ में यहाँ तक? देखिए बच्चों, जो आपको ये ब्रैकेट में एस और ये ए क्यू यानी जो एक्वस ये जो दिखाया हुआ है, इसका मतलब समझिए बेटा। एस का मतलब है कि जो जिंक है वो ठोस अवस्था में है, एस यानी सॉलिड। ए क्यू का मतलब है एक्वस, जलीय विलयन के रूप में। क्लियर है? ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए कि ये एस क्या प्रदर्शित कर रहा है, ए क्यू एक्वस ये क्या आपको प्रदर्शित कर रहा है। आगे देखिए, गैल्वेनी सेल का वह अर्ध सेल जिस पर ऑक्सीकरण होता है एनोड कहलाता है, और जिस इलेक्ट्रोड पर अपचयन होता है कैथोड कहलाता है। तो यहाँ तक की बात आप लोगों को समझ में आई होगी, ये मैं आप लोगों को अच्छे से समझा भी चुकी हूँ। अब आगे देखिए, जैसे ही स्विच ऑन किया जाता है दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विभवांतर उत्पन्न होता है तथा इलेक्ट्रॉन ऋणात्मक इलेक्ट्रोड से धनात्मक इलेक्ट्रोड की ओर प्रवाहित होने लगते हैं। समझाया हुआ है आपको। विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा के विपरीत होती है। दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच के विभवांतर को सेल विभव कहते हैं। देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये जो दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच जो विभव का अंतर है उसे ही सेल विभव कहा जाता है। आगे देखिए, यह सेल विभव कैथोड एवं एनोड के इलेक्ट्रोड विभव का क्या होता है? अंतर होता है, और इसे ई एम एफ, देखिए बच्चों सेल विभव को E M F, E M F का मतलब है वैद्युत वाहक बल, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी कहते हैं। क्लियर है? यहाँ तक की बात समझ में आई। अब देखिए बच्चों, गैल्वेनिक सेल से संबंधित कुछ पॉइंट मैं आपको बनाकर समझाना चाहती हूँ। देखिए बच्चों, किस तरीके से आप गैल्वेनिक सेल का निर्माण करेंगे। देखिए, ये जो जिंक की छड़ है, जिंक की छड़ है, ये डूबी रहती है, ये डूबी रहती है जिंक सल्फेट के विलयन में। क्लियर है? जिंक की छड़ है, जिंक सल्फेट के विलयन में डूबी हुई रहती है। ये कॉपर की छड़ है जो कि कॉपर सल्फेट के विलयन में डूबी रहती है।
ये कॉपर की छड़ है और ये डूबी हुई रहती है कॉपर सल्फेट के विलयन में। ये एस है कॉपर सल्फेट के विलयन में। देखिए बच्चों, अब इन दोनों को जोड़ दिया जाता है, एक तो वोल्ट मीटर से और एक लगा दी जाती है कुंजी, स्विच, जिसे बोलते हैं स्विच। एक कुंजी लगा दी जाती है स्विच, और ये हम इन दोनों को हमने क्या कर दिया, जोड़ दिया। क्या ये हमारा सर्किट पूरा हो गया? नहीं, अभी तक परिपथ पूरा नहीं हुआ है। इन दोनों इन दोनों वैद्युत अपघट्यों को जोड़ना है और ये जोड़ा जाता है सॉल्ट ब्रिज के द्वारा। ये हम लोगों ने क्या लगा दिया, सॉल्ट ब्रिज, जिसे कहा जाता है लवण सेतु। इसे क्या कहते हैं, लवण सेतु भी कहते हैं। इस लवण सेतु में KCl भरा हुआ रहता है और इसके अलावा यहाँ पे कॉटन लगाकर अगार अगार जेल, एक अगार अगार जेल होती है, वो इसके अंदर भरी हुई होती है। देखिए बच्चों, ये हमारा बन गया है गैल्वेनिक सेल। क्या बन गया है? गैल्वेनिक सेल बन गया है। अब कुछ ध्यान देने वाले कंसेप्ट देखिए जो मैं आपको समझाना चाहती हूँ। बेटा जो ये इलेक्ट्रोड है, ये जो जिंक वाला इलेक्ट्रोड है, इस पे होता है ऑक्सीकरण। क्या होता है? ऑक्सीकरण। और ये व्यवहार करता है एनोड की तरह। किसकी तरह व्यवहार करता है? एनोड की तरह व्यवहार करता है। बेटा जो ये कॉपर वाला ये जो इलेक्ट्रोड है, इस पे होता है अपचयन। क्या होता है? अपचयन होता है। और ये व्यवहार करता है कैथोड की तरह। किसकी तरह? कैथोड की तरह। अब देखिए यहाँ पे आप एक शब्द याद रखना, अलोन। देखिए बच्चों, A L O N E, alone. देखिए बच्चों, ये वर्ड आप लोग याद रखना, इससे आपको गैल्वेनिक सेल की संरचना को बनाने में और समझने में बहुत सहायता मिलेगी। ए का मतलब, देखिए बच्चों, ए का मतलब क्या है? एनोड। ए का मतलब है एनोड। एल का मतलब है लेफ्ट। ओ का मतलब है ऑक्सीडेशन। ओ का मतलब क्या है? ऑक्सीडेशन। एन का मतलब है नेगेटिव और ई का मतलब है इलेक्ट्रोड। देखिए ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये चीज आप ध्यान रखना, अलोन। इससे आप लोगों को गैल्वेनिक सेल की जो संरचना है उसको थोड़ी समझने में हेल्प मिलेगी। ए का मतलब है एनोड, एनोड देखिए मैं हिंदी में लिख रही हूँ एनोड। एल का मतलब लेफ्ट, लेफ्ट का मतलब है बायां। ओ का मतलब है ऑक्सीकरण, ने का एन से मतलब है ऋणात्मक और ई से मतलब है इलेक्ट्रोड।
कहने का मतलब है बच्चों देखिए, जो एनोड होता है भाई, गैल्वेनिक सेल में जो एनोड होता है वो लेफ्ट साइड होता है। भाई जो एनोड होता है वो लेफ्ट साइड होता है, यानी बाईं तरफ होता है। उस पे हमेशा क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, और वो कैसा इलेक्ट्रोड होता है, वो ऋणात्मक इलेक्ट्रोड होता है। तो ये चीज मैं आपको समझाने वाली थी कि ये alone word A L O N E, इसे आप लोग याद रखना। इसका मतलब है कि गैल्वेनिक सेलों में जो एनोड होता है वो बाईं तरफ होता है, उस पे ऑक्सीकरण होता है, और वो कैसा इलेक्ट्रोड होता है, ऋणात्मक इलेक्ट्रोड होता है। और ये चीज मैं आपको अभी जो पिछला डायग्राम था उसमें मैं आपको समझाई हुई हूँ। जो जिंक सल्फेट वाला ये इलेक्ट्रोड है, इस पे ऑक्सीकरण होता है, ये एनोड की तरह व्यवहार करता है, और ये हमेशा सेल में कहाँ होता है, लेफ्ट हैंड साइड पे होता है। क्लियर है? तो ये आप लोगों को इसकी संरचना और इससे संबंधित जो ये टॉपिक मैंने आपको बताया, ये जो पॉइंट मैंने आपको बताया है, देखिए बच्चों, आपको गैल्वेनिक सेल की संरचना और इससे संबंधित जो मैंने ये आपको ये एक वर्ड समझाया है, ये शब्द समझाया है A L O N E alone, इसे आप लोग याद रखना ताकि गैल्वेनिक सेल की बनावट समझने में और बनाने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। क्लियर है? आगे चलिए, आगे देखिए, अब हम बात कर रहे हैं गैल्वेनिक सेल के सेल आरेख के बारे में, यानी किस तरीके से गैल्वेनिक सेल को रिप्रेजेंट किया जाता है, इसे कहा जाता है सेल आरेख। देखिए बच्चों, गैल्वेनिक सेल में एनोड को बाईं ओर एवं कैथोड को दाईं ओर लिखते हैं। ठीक है भाई, किस तरीके से हम रिप्रेजेंट करेंगे सेल को, उसकी बात हो रही है। तो एनोड को बाईं ओर और कैथोड को कहाँ लिखते हैं, दाईं ओर लिखते हैं। सेल आरेख लिखने के लिए साधारणतया धातु एवं वैद्युत अपघट्य के मध्य एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींचकर, देखिए बच्चों, सेल आरेख अगर आप लोगों को लिखना है तो धातु और वैद्युत अपघट्य को प्रदर्शित करने के लिए इनके मध्य एक रेखा खींची जाती है, एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींची जाती है, एवं दो विद्युत अपघट्यों को यदि वह लवण सेतु से जुड़ा है तो उनके मध्य दो ऊर्ध्वाधर रेखाएं खींचकर लिखा जाता है। क्लियर है? यानी कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए दो वैद्युत अपघट्यों को आपको लिखना है और वो दोनों आपस में अगर सॉल्ट ब्रिज से जुड़े हैं, लवण सेतु से जुड़े हैं, तो उनके बीच में दो ऊर्ध्वाधर लाइन लिखी जाती है। तो देखिए बच्चों, इसको थोड़ा मैं आपको समझा देती हूँ। मान लीजिए हम जिंक इलेक्ट्रोड की बात करें, जो जो हमारे गैल्वेनिक सेल का एक इलेक्ट्रोड है, या कह सकते हैं एक अर्ध सेल की बात करें, तो उसे हम कैसे लिखेंगे? उसे हम लिखेंगे जिंक, और इसकी अवस्था क्या है, ठोस अवस्था में है, और इसके बीच में ये एक ऊर्ध्वाधर लाइन, और ये लिख दीजिए जिंक प्लस टू, ये होता है एक्वस फॉर्म में। क्लियर है? इस तरीके से हम लोग लिखेंगे। तो ये तो हमने किसको लिखा इस तरीके से रिप्रेजेंट करके, एनोड को। किसको लिखा? एनोड को। कैथोड को कैसे लिखेंगे? देखिए बच्चों, कैथोड को इस राइट हैंड साइड की तरफ लिखेंगे, लीजिए भाई, कैथोड कॉपर का बना है ना, तो ये लीजिए कॉपर ठोस अवस्था में, और ये हमने लिख दिया यहाँ पे कॉपर सल्फेट, और ये किस रूप में है, एक्वस फॉर्म में है, ठीक है। तो देखिए बच्चों, यहाँ यहाँ पे हम लोग कॉपर प्लस टू भी लिख सकते हैं। बच्चों यहाँ पे हम लोग कॉपर प्लस टू भी लिख सकते हैं, और इनके बीच में खींच दीजिए दो ऊर्ध्वाधर लाइन। वापस समझिएगा, इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, जिंक बीच में एक लाइन, या तो Z N S O four लिख दो या जिंक प्लस टू लिख दो। देखिए बच्चों, यहाँ पे Z N S O four भी लिख सकते हो या जिंक प्लस टू भी लिख सकते हो। इनके बीच में खींच दी हमने ये दो खड़ी लाइन, यहाँ मैंने लिख दिया कॉपर प्लस टू और ये लीजिए कॉपर। अब इनकी अवस्था है लिख दो, ठोस अवस्था में, ये एक्वस रूप में, जलीय विलयन के रूप में, ये भी एक्वस और ये क्लियर है। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए जिंक और ये लिख दिया मैंने Z N S O four और यहाँ पे सी यू एस ओ फोर और ये सी यू. हम इस तरीके से भी इसको लिख सकते हैं। और यहाँ पे इनके नीचे इनकी क्या लिख दीजिए, इनकी आप ये अवस्था बता दीजिए। अगर सांद्रता भी दी हुई है तो सांद्रता भी लिख दी जाती है। तो देखिए आगे, ये देखिए ये लिखा हुआ है, देखिए ये हो गया हमारा सेल आरेख। ये भी मैंने आपको समझाया है, जिंक, ये बीच में एक ऊर्ध्वाधर लाइन जिंक सल्फेट, ये दो ऊर्ध्वाधर लाइन कॉपर सल्फेट और कॉपर। तो ये इधर तो प्रदर्शित कर रहा है किसको, एनोड को, और ये प्रदर्शित कर रहा है कैथोड को, इधर कैथोड को लिखा जाता है। क्लियर है? यानी कहने का मतलब है लेफ्ट हैंड साइड पे एनोड लिखते हैं, राइट हैंड साइड पे कैथोड को लिखा जाता है। अब देखिए सेल विभव क्या होगा। देखिए बच्चों, तो जो सेल विभव होगा ई सेल, वो बराबर होता है ई दाया माइनस ई बाया, यानी दाईं साइड वाले जो इलेक्ट्रोड है उसमें से बाईं साइड वाले इलेक्ट्रोड के विभव को माइनस कर दो। या हम इसे ऐसे भी बोल सकते हैं कि ई सेल बराबर E cathode minus E anode. देखिए, और यहाँ यहाँ पे ई है, ये इलेक्ट्रोडों का अपचयन विभव है। कौन सा विभव है? अपचयन विभव है। यानी ये हो जाएगा ई सेल बराबर E cathode minus E anode. तो इस तरीके से हम किसी भी सेल का सेल विभव क्या कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं। क्लियर है? तो देखिए बच्चों, आज हम लोगों ने वैद्युत रासायनिक सेलों के बारे में पढ़ा, गैल्वेनिक सेल के बारे में पढ़ा और उसकी बनावट और सेल आरेख का हमने अध्ययन किया, और ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब देखिए बच्चों, इसके आगे के वीडियो में हम लोग किस तरीके से सेल विभव का और इलेक्ट्रोड विभव का मापन किया जाता है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। क्लियर है? धन्यवाद।